नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं ढेर सारी जानकारी और आपके लिए ही वीडियोस बनाते हैं और यह आपके फ़ायदे के लिए ही होती हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आजकल हर कोई व्यक्ति अपने चेहरे पर लंबी और घनी दाढ़ी चाहता है, क्योंकि लंबी और घनी दाढ़ी आपके मुंह की पर्सनालिटी को पूरी तरह बदलने में सक्षम होती है और साथ ही ज्यादातर लोग घनी दाढ़ी की वजह से ज्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंस भी फील करते हैं। वैसे तो दाढ़ी मर्द होने की निशानी होती है, लेकिन किसी भी इंसान की मर्दानगी से कोई संबंध नहीं होता है, क्योंकि चेहरे और शरीर पर बालों की ग्रोथ कम या ज्यादा होने के कई तरह के कारण हो सकते हैं, जैसे कि जेनेटिक और हाइड्रोटेस्टोस्टेरोन डीएचटी यह दोनों ही सबसे मुख्य भूमिका निभाते हैं। किसी भी इंसान के जेनेटिक्स या जीन्स उसके माता और पिता दोनों के जीन्स से मिलकर बने हुए होते हैं और इन्हीं की मदद से एक व्यक्ति अपना चेहरा, शरीर का आकार और लंबाई, त्वचा का रंग और बालों की ग्रोथ गर्भ के दौरान ही डिसाइड हो जाता है। इसके अलावा डीएचटी हार्मोन्स किसी भी व्यक्ति में पाए जाने वाले मर्दों वाले तत्व जैसे कि शरीर के अलग अलग मसल्स का आकार, मोटी आवाज और चेहरे तथा शरीर पर बालों की ग्रोथ को प्रभावित करते हैं। चेहरे की बालों पर बहुत धीमी गति से ग्रोथ या फिर किसी किसी जगह पर बाल और किसी किसी जगह पर बहुत कम बाल होते हैं। इस तरह की प्रॉब्लम आजकल बहुत ज्यादा कॉमन हो गई है। तो कोई व्यक्ति अपनी दाढ़ी को बढ़ाने से संकोच करता है और हर वक्त अपने चेहरे पर एक अच्छी दाढ़ी की कमी को हमेशा महसूस करता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी चेहरे पर दाढ़ी की ग्रोथ को तेजी से बढ़ाने और पैची beard को खत्म करने के कुछ आसान से नुस्खे। सर के बालों की तरह चेहरे के बालों को भी कम समय में बहुत तेजी से बढ़ाने के लिए हमें मल्टीपल अप्रोचेस यानी कि एक से अधिक उपाय करने चाहिए। इसके लिए इस पूरी प्रक्रिया को हमने तीन हिस्सों में डिवाइड किया है, जिसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कुछ चेहरे पर लगाने वाले घरेलू नुस्खे जो कि भारी तरीके से चेहरे की स्किन में हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कुछ खाने वाले नुस्खों की, जिसका सीधा असर हमारे टेस्टोस्टेरोन्स और हार्मोन्स पर ही पड़ेगा, जिससे कि बालों की ग्रोथ तेजी से बढ़ना शुरू हो जाएगी। और उसके बाद हम जानेंगे कुछ बहुत ही आवश्यक टिप्स जो कि चेहरे के बालों को घना बनाने के लिए ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। तो चलिए बात करते हैं पहले नुस्खे की। इसमें हमें बनाने के लिए जरूरत होगी नारियल का तेल, मीठा नीम यानी कि करी पत्ता और अरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल। शरीर में बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए हमेशा ऐसे ऑयल का ही इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें कि मोनोसैचुरेटेड फैटी एसिड्स की मात्रा बहुत अधिक हो। ऐसे में कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल सबसे बेहतर होता है, क्योंकि इसके अंदर 80 से 90 प्रतिशत तक रेसिनोलिक एसिड पाया जाता है, जिससे कि मुख्यतः चेहरे पर रुके हुए बालों की ग्रोथ बढ़ती है और साथ ही दाढ़ी के बाल मोटे और घने भी हो जाते हैं। इसलिए मार्केट में मिलने वाले कई तरह के beard ऑयल या दाढ़ी बढ़ाने वाले सीरम में कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल होता ही है।
इसे बनाने के लिए सबसे पहले तीन से चार चम्मच नारियल के तेल को एक कढ़ाई या फिर पैन में डालकर इसे सबसे धीमी आंच पर एक मिनट के लिए गर्म कर लें। और इसके बाद तेल बहुत ज्यादा गर्म होने से पहले ही इसमें आठ से दस कड़ी पत्ते डालकर इसे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह चलाएं। उसके बाद जब कड़ी पत्ता अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो गैस को बंद कर दें और इसे ठंडा होने के लिए रोक दें। ठंडा हो जाने के बाद इसमें कड़ी पत्ता निकाल दें और इसमें तीन से चार चम्मच अरंडी के तेल को मिलाएं। इसमें से यह नुस्खा तैयार हो जाएगा। इस नुस्खे का इस्तेमाल करने से पहले चेहरे पर स्टीम लेना बहुत जरूरी है, लेकिन अगर आप स्टीम नहीं ले पाते हैं तो चेहरे पर गर्म पानी में भिगोया हुआ कपड़ा पाँच मिनट के लिए रख दें। ऐसा करने से चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं और फिर इस तेल का असर बहुत दुगना हो जाता है। स्टीम लेने के बाद इस तैयार तेल से अपने चेहरे पर उस जगह पर 10 से 15 मिनट मसाज करें जहां पर आपको बालों की ग्रोथ कम है। मसाज करते टाइम ध्यान रहे कि बहुत ज्यादा जोर जोर से मसाज ना करें, केवल हल्के हाथों से ही मसाज करें। इसके बाद इसे 10 से 15 मिनट तक अपने चेहरे पर ही लगा रहने दें और फिर इसे सादे पानी से धो दें। जब भी बालों को लंबा और घना बनाने की बात आती है, कड़ी पत्ते का इस्तेमाल होता ही है। कड़ी पत्ते के अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एमिनो एसिड प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि मदद करते हैं बालों की ग्रोथ को बढ़ाने और बालों को मोटा करने में। इस तैयार तेल को अधिक मात्रा में बनाकर फ्रिज के अंदर एक से दो महीने के लिए स्टोर किया जा सकता है। इसका लगातार 10 से 15 दिन तक इस्तेमाल करने से आप अपने बालों की ग्रोथ में काफी अच्छा फर्क नजर देख सकते हैं। कम अच्छे समय में परिणाम पाने के लिए इस नुस्खे के साथ कुछ खाने वाले नुस्खों का भी इस्तेमाल किया जाना चाहिए ताकि चेहरे पर बालों की ग्रोथ को अंदरूनी तरीकों से भी बढ़ाया जा सके। इसके लिए सबसे पहले है कौच के बीज। कौच के बीज का इस्तेमाल आयुर्वेदिक में मर्दों से संबंधित कई तरह के रोगों के लिए पुराने समय से किया जा रहा है। इसका चूर्ण आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर या फिर पतंजलि के स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा और अगर आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। एल डोपा नामा अमीनो एसिड बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन लेवल और एंड्रोजन रिसेप्टर्स की मात्रा को बढ़ाता है, जिससे हमारे चेहरे और शरीर पर उगने वाले बालों की ग्रोथ में तेजी से वृद्धि होने लग जाती है। इसकी खास बात यह है कि इसका सबसे ज्यादा असर पूरे शरीर में सिर्फ चेहरे की ऊपर ही होता है। इसी वजह से इसका इस्तेमाल कई तरह के हेयर ग्रोथ सप्लीमेंट्स, बालों को फिर से उगाने वाली दवाइयों में भी किया जाता है। कोच के बीज का पाउडर का सेवन रोजाना सुबह शाम एक छोटा चम्मच यानी कि चार से पाँच ग्राम खाना खाने के पंद्रह मिनट बाद गुनगुने दूध के साथ किया जा सकता है। बालों की अच्छी ग्रोथ के साथ साथ यह आपके शरीर की ताकत को भी बढ़ा देता है और साथ ही जिन लोगों को सेक्सुअल वीकनेस यानी कि कमजोरी की प्रॉब्लम होती है उनके लिए भी यह बहुत ज्यादा उपयोगी होता है। इसके एक महीने तक रोजाना सेवन करते रहने पर आप अपने चेहरे के बालों की ग्रोथ में कमाल का फर्क महसूस करेंगे। इसके साथ ही भोजन में ज्यादा से ज्यादा आयरन और जिंक वाली चीजों का सेवन करें, जैसे कि सबसे ज्यादा असरदार होता है पालक और टमाटर का जूस। पालक के अंदर आयरन प्रचुर मात्रा में होता है, साथ ही टमाटर में मौजूद विटामिन सी मदद करता है शरीर में आयरन को पूरी तरह एब्जॉर्ब कराने में। इन दोनों को मिलाकर बना यह जूस हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है और दाढ़ी की ग्रोथ को तेजी से बढ़ाने के साथ साथ जिन लोगों को भी बाल झड़ने और पकने की समस्या होती है, इसके इस्तेमाल से वह भी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। अगर आपकी दाढ़ी ठीक तरह से नहीं उगती है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उसको बार बार शेव या फिर ट्रिम ना करें, क्योंकि हमेशा सर या चेहरे पर बालों को ट्रिम करते हैं तब शुरुआत में तो वह पतले होते हैं, लेकिन जैसे जैसे उनकी लंबाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे वह मोटे होते जाते हैं। जिन लोगों के भी चेहरे पर दाढ़ी ठीक तरह से नहीं आती है या कुछ कुछ जगह पर छूट जाती है, ऐसी स्थिति में बाल नहीं आने वाली जगहों पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको बहुत पतले पतले छोटे बाल नजर आएंगे। उन पतले बालों को मोटा करने के लिए जरूरी है कि उन्हें थोड़े समय तक बिना काटे लंबा होने दिया जाए। ऐसा करने से ही वह धीरे धीरे मोटे होना स्टार्ट हो जाते हैं और खाली जगह तेजी से भरने लगेगी। जो लोग भी अपनी दाढ़ी को ज्यादा बढ़ने से पहले ही शेव कर लेते हैं, उनकी दाढ़ी में छुटी हुई खाली जगहों पर बाल आने में बहुत समय लगता है। इसके अलावा अगर आपका वजन ज्यादा है तो इसका भी दाढ़ी की ग्रोथ पर असर पड़ता है, इसलिए रोजाना वर्कआउट करें और अपने बढ़ रहे वजन को कंट्रोल में रखने की कोशिश करें। हमारे शरीर में हार्मोन्स ज्यादा एक्टिव होते हैं, इसी वजह से हार्मोन्स की कमी होने पर हमें शरीर शरीर में सोने से पहले जरूर दवाई लेनी चाहिए। इसलिए बहुत जरूरी है रोजाना कम से कम छह से आठ घंटे की नींद अवश्य ली जाए, क्योंकि अगर आपके बालों की ग्रोथ कम है और अक्सर आपकी नींद अधूरी रहती है तो शरीर पर किसी भी तरह की नुस्खों या इलाज का असर बहुत धीमी गति से होता है और अच्छे परिणाम पाने में बहुत अधिक समय लग जाता है। चेहरे के बाल बिना रुके हर जगह पर समान मात्रा में बढ़ते रहें, उसके लिए बहुत जरूरी है कि हम अपने चेहरे और त्वचा को साफ सुथरा रखें और समय समय पर स्किन एक्सफोलिएट भी करते रहें। इसके लिए आप किसी भी हर्बल कंपनी या जो भी आपके चेहरे पर सूट होता हो उस ब्रांड का सूट स्क्रब यूज कर सकते हैं। स्क्रब करने से हमारी स्किन पर डेड स्किन रिमूव होती रहती है और त्वचा का सर्कुलेशन मोशन भी अच्छा रहता है, जिससे कि बालों की ग्रोथ तेजी से बढ़ने लगती है। जैसे स्क्रब का इस्तेमाल हफ्ते में केवल तीन बार ही करें, उससे ज्यादा ना करें। अक्सर यह देखा गया है कि जो लोग जिम जाते हैं या फिर अपने शारीरिक शक्ति को बढ़ाने के लिए वर्कआउट या कसरत करते हैं, उन लोगों में बालों की ग्रोथ हमेशा ज्यादा ही होती है और कई बार तो यह अपने बालों की ग्रोथ से परेशान भी नजर आते हैं, क्योंकि जब हम शारीरिक मेहनत करते हैं तो समय के साथ साथ हमारी ताकत में वृद्धि होती रहती है, जिससे हमारे शरीर में पाए जाने वाले सभी तरह के मेल हार्मोन्स एक्टिव हो जाते हैं। और आपको इसी के साथ पानी भी बहुत ज्यादा पीना चाहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक अवश्य करें।